ये जो हाथ फैलाए हुए, हाथ पसारे हुए कुछ मांगने की भूमिका में जो लोग नजर आ रहे हैं ना, ये जो इतनी भीड़ जो नजर आ रही है, ये किसी संवैधानिक अधिकार को मांगने वाले आंदोलन का हिस्सा बिल्कुल नहीं है। ये आप ये गलतफहमी निकाल दे, ये वो लोग बिल्कुल नहीं है जो लोग अपने संवैधानिक अधिकारों की लड़ाई के लिए मर मिट जाते हैं और बड़ी संख्या में आंदोलन का हिस्सा बनते हैं। ये वो लोग बिल्कुल नहीं है। ये लोग वो हैं जो भाग्य के भरोसे बैठे रहते हैं। ये वो लोग हैं जिनको ये लगता है कि एक छोटे से टोटके से इनकी पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। लेकिन ये वो लोग नहीं हैं जो कि इस वक्त पूरे भारत में तमाम नौकरियों पे, तमाम उच्च पदों पर प्रमुख रूप से बड़ी संख्या में काबिज है। ये वो लोग बिल्कुल नहीं है। ये वो लोग हैं जो पचासी प्रतिशत का एक हिस्सा है, जो पचासी प्रतिशत लोग हैं S C S T O B C के ये लोग हैं जो मांग रहे हैं और उससे मांग रहे हैं जो पहले से ही सर्वोच्च पदों पर विराजमान है और उन्हें लगता है कि ये अपने एक छोटे से टोटके से उनका पूरा जीवन बदल देगा, उनको बेहतर स्थिति में ला देगा, इनको ऐसा लगता है। और इसी चक्कर में ये भीड़ यहाँ पर आई और इनमें से कई घायल हुए, कई मरे, कई भूख प्यास के साथ पैदल मीलों चले और बहुत बुरी तरह से ये उस स्थिति में पहुंचे। लेकिन ये लोग आए हैं कि इन्हें एक रुद्राक्ष की छोटी सी एक रुद्राक्ष, उस माला का एक छोटा सा हिस्सा मिल जाए जो वहां पर बट रहा था। जी हाँ, ये घटना है Sihor के पास, यानी कि भोपाल से नज़दीक एक Sihor जिला है, वहां पर ये सारा घटनाक्रम हुआ, जहां पे पंडित प्रदीप मिश्रा, एक बाबा जिसको आपने ये कहते हुए सुना था,
जब आपका बच्चा एग्जाम देने जा रहा है, पढ़ाई करने जा रहा है और पास नहीं हो रहा है, या उसको आपको लग रहा है इसने पढ़ाई नहीं करी, पास नहीं होगा, तो शहद बेलपत्री की बीच वाली पत्ती पर शहद लगा लीजिए और शंकर भगवान के शिवलिंग पर जाकर उसको बच्चे के हाथ से चिपकवा दीजिए। बच्चे ने भले पढ़ाई नहीं करी हो पूरी साल, पर बच्चा उस सब्जेक्ट में जिस दिन वो बेलपत्री चिपका कर आएगा उस दिन उस सब्जेक्ट में बच्चा पास होकर ही रहेगा, उसका एग्जाम उसको अच्छा प्राप्त होगा।
जी हाँ, ये वही जो है एक टोटके से आपके बच्चे को पास कराने का एक टोटका बता रहा है, एक तरीका बता रहा है। ये वही पंडित मिश्रा है जिसका खुद का बच्चा फेल हो गया परीक्षा में। जी हाँ, आरटीआई से पता चला। दिग्विजय सिंह ने ये ट्वीट किया है, आप देख लीजिए। स्वाति मिश्रा लिखती हैं कि कथावाचक प्रदीप मिश्रा ने रुद्राक्ष बांटने के लिए लोगों को बुलाया। करीब 20 लाख लोगों के पहुंचने से भारी अव्यवस्था हुई, अफरा तफरी मची। प्रदीप मिश्रा का दावा है कि इस रुद्राक्ष को पानी में रखकर पानी पीने से रोग दूर होते हैं।
यही प्रदीप मिश्रा एग्जाम में पास होने की एक टेक्निक बताते थे, कहते थे कि अगर बेल पत्र में शहद लगाकर शिवलिंग पर चिपका दे तो पास होने की गारंटी। इनके खुद के बेटे के आठवीं में इतने कम नंबर आए कि दोबारा एग्जाम देना पड़ा। भला हो राइट टू एजुकेशन एक्ट का कि फेल घोषित होने की जगह दोबारा एग्जाम देकर नौवीं में एडमिशन मिल गया। और ये वही आदमी है जो ये दावा कर रहा था कि इसके दिए हुए रुद्राक्ष से लोगों की बीमारी ठीक हो जाएगी, और इसी चक्कर में लाखों लोग यहाँ पर पहुँच जाते हैं। प्रशासन कोई इंतजाम नहीं करता और तमाम सारा मीडिया भी यहाँ आके बेबस नजर आता है। वहाँ पर ये पंडित प्रदीप मिश्रा ब्राह्मण जो कि इतने सारे लोगों को ये छलावा देता है, ये वही मध्य प्रदेश है जहाँ पर आप अभी हाल ही में बागेश्वर महाराज जो कि नागपुर में जिनका भंडाफोड़ किया गया, वो वहाँ पे मजे से अपना धंधा चला रहे हैं। तो फिर एक और व्यक्ति को लगा कि क्यों ना इस जमीन का, इस उर्वरा युक्त जमीन का इस्तेमाल किया जाए। तो एक और बाबा ने मध्य प्रदेश की ओर अपना कूच कर दिया और वहाँ पे अपना धंधा शुरू कर दिया। और अच्छा, यहाँ इस जगह पर जो मरे लोग, ये खबर देखिए।
मेरे आँखों के सामने तीन लेडी, दो लेडीज खत्म हुए, दो बच्चे खत्म हुए और मैं भी मरते मरते बची हूँ।
आप देख सकते हैं लोग भूख प्यास की वजह से जो किसानों के खेत है उस पर टूट पड़े हैं और ये चने का खेत है, लोग ये चना उखाड़ करके और अपने अपनी भूख जो है मिटा रहे हैं।
ये वो लोग हैं जो रुद्राक्ष लेने के लिए Sihor के कुबेरेश्वर धाम पहुँचे हैं। यहाँ पहले ही दिन व्यवस्थाएँ न के बराबर नजर आईं। लोग परेशान दिखे, उनके मन में गुस्सा था।
इतना बड़ा प्रोग्राम पंडित जी ने करवाया है, पिछले साल परेशानी उठाने के बावजूद पब्लिक को फिर परेशान करने के लिए बुलाया और ना रुद्राक्ष मिले ना कुछ मिले, ऐसी कैसी व्यवस्था है इनकी।
मेरा बच्चा तीन घंटे से दिख नहीं रहा है। उसका नाम शिवम हेमराज सोलंकी है, वो नौ साल का है, नौ साल का ही है। बहुत देर से उसको देख रही, वो नहीं दिख रहा।
इस खबर में लिखा हुआ है कि महाराष्ट्र की महिला एक वहाँ पर जाकर वहाँ उसकी मृत्यु हो गई। सिर्फ यही नहीं, एक और महिला की मृत्यु यहाँ पर हो गई, यानी कि दो मौतें हो गई, हजारों लोग घायल हो गए, कई लोग बीमार हो गए। लेकिन यहाँ पे लोग सिर्फ एक रुद्राक्ष के, ये अंधविश्वास आखिर आता कहाँ से है? ये अंधविश्वास इसलिए क्योंकि ये तमाम लोग परेशान हैं अपनी ज़िंदगी से। अपनी ज़िंदगी से इस वजह से परेशान हैं क्योंकि इनको सही जो इनकी फसल का वो दाम नहीं मिल पाता, इनके पास नौकरियाँ नहीं हैं क्योंकि ये लोग उस तरह से पढ़ लिख नहीं पाए, और अगर पढ़ लिख भी गए हैं तो इनके लिए नौकरियाँ कहीं पर रखी नहीं गई हैं। तमाम सरकारी विभाग जहाँ नौकरियाँ पैदा होती थी वो सारे के सारे प्राइवेट कर दिए गए हैं, और उन विभागों में पीछे के रास्ते से, जिसको हम आजकल बड़े एक नया नाम लेटरल एंट्री जैसा नाम दिया हुआ, वहाँ पीछे के रास्ते से फिर से वहाँ भी ब्राह्मणों की भर्ती हो रही है। तो इन लोगों के लिए कोई जगह बची नहीं, तो तब भी इनको लगता है कि जो कुछ भी इनकी ज़िंदगी में बुरा हो रहा है वो सिर्फ इनकी जो इनका भाग्य है इस वजह से हो रहा है। तो इन अपने अपने भाग्य को सुधारने के लिए ये लोग यहाँ पर आते हैं और इनको लगता है कि इस रुद्राक्ष से इनका भाग्य बदल जाएगा, और इनको ये नहीं पता कि इनकी हालत का जिम्मेदार आखिर कौन है। इनको लगता है कि सिर्फ एक टोटके से जैसे लड़का पास हो जाता है, जैसा ये बताते हैं, वैसा ही कुछ इनके भाग्य में कुछ बदल जाएगा, कुछ इन्हें नौकरी मिल जाएगी, किसी को बच्चा मिल जाएगा, तमाम सारी जो चीज़ें हैं। जबकि ये अपना भाग्य खुद लिख सकते हैं, खुद बना सकते हैं, अगर अपने वोट का सही इस्तेमाल कर लें, अगर अपने हक अधिकार का सही इस्तेमाल कर ले, अगर संविधान के अपने हक अधिकार को सही ढंग से जान ले, तो ये अपना भाग्य बदल सकते हैं। लेकिन इनको लगता है कि एक टोटके से, एक उपाय से, एक जो पंडित के बताए हुए मार्ग से, जो कि वो लूटने के लिए तमाम जो धन उनसे लेता है, उस रास्ते इनको जो है धन संपत्ति या वैभव प्राप्त हो जाएगा, इनको ऐसा लगता है। जबकि इस तरह ढकेलने के पीछे भी यही लोग हैं जो कि उन्हें इस स्थिति में ले आए कि उन्हें उनकी फसल का सही दाम नहीं मिलता, उनको काम नहीं मिलता और उनको सही ढंग से ये स्थितियां प्राप्त नहीं होने के पीछे, यानी कि एजुकेशन भी जो है वो नहीं इन्हें मिला, सदियों से नहीं मिला। इसके पीछे कौन है ये जानने के बजाय, ये समझने के बजाय ये फिर से उन्हीं के पीछे दौड़ते हैं और इस हालत में पहुंच जाते हैं।
पकड़े आज।